Okay, so welcome back everyone, I hope everyone is fine. तो आज थोड़ा सा न्यू टाइप का वीडियो हम बना रहे हैं, थोड़ा सेटअप चेंज किया है। आज हम अपने ऑफलाइन बैचेस हमारा चलता है, वहां से मैं वीडियो बना रहा हूँ। आज ऑफिस में आया था, तो आज क्विकली देख लेते हैं मार्केट कैसा आज के दिन परफॉर्म किया है और नेक्स्ट दिन का क्या प्लानिंग हो सकता है। Just based on price action देखेंगे। कल कहीं ना कहीं हमने निफ्टी bank nifty में डिस्कस किया था कि क्या पॉसिबिलिटी हो सकता है। हमने डेली टाइम फ्रेम में देखा कि दो shooting star फॉर्म कर रहा है, ठीक है। तो आज देखते हैं आज मार्केट ने कैसा परफॉर्म किया, सुबह सुबह क्या ट्रेड टाइप हो सकता था उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ मैं अभी धीरे धीरे क्या बोलते हैं निफ्टी से ही स्टार्ट कर रहा हूँ कि निफ्टी आज कैसा परफॉर्म किया। अगर आप ध्यान से यहाँ पे देखो, आई थिंक यहाँ पे मेरा स्क्रीन देख रहा है, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ क्योंकि दूर से कैमरा है। ओके, तो यहाँ पे अगर हम देखें निफ्टी ने लास्ट दो दिन में यहाँ पे shooting star बनाया था, राइट। आज के दिन में यहाँ पे shooting star है, बट इसने गैप ओपनिंग दिया, राइट। तो सुबह सुबह हुआ क्या, मार्केट जब गैप ओपनिंग दिया, गैप ओपनिंग होने के बाद सीधा बाइंग आया और अभी जो फिलहाल है मार्केट नीचे की तरफ क्लोज कर रहा था। मतलब कहीं ना कहीं अपर लेवल पे मार्केट अभी भी सेलर लेके बैठा हुआ है, मतलब सेलर्स यहाँ पे बहुत ज्यादा एक्टिव है। यहाँ पे कल हमने डिस्कस किया था कि अगर ये जो दो कैंडल है इनके नीचे अगर मार्केट सस्टेन करता है तो यहाँ पे कोई बेरिश अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकता है, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं। मार्केट स्लो एंड स्टडी क्या हुआ, गैप ओपनिंग हो गया। एक बार फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में देख लेते हैं कि आज क्या अपॉर्चुनिटी हो सकता था। फिफ्टीन मिनट और फाइव मिनट टाइम फ्रेम दोनों देखेंगे। ओके, इसको मैं थोड़ा जूम करता हूँ। ओके, आई होप यहाँ पे दिखाई दे रहा है, और थोड़ा सा जूम कर लेते हैं चार्ट को। ओके, तो यहाँ पे अगर मार्केट को देखें, मार्केट ने गैप ओपनिंग दिया, खुलते ही प्रीवियसली यहाँ पे देखो one type of support level था, खुलते थोड़ा नीचे आया। अब एक पॉइंट आप याद रखना, जब भी मार्केट में एक्सपेक्टेड सेलर जब मार्केट में बैठते हैं, अब उनका कहीं ना कहीं स्टॉप लॉस रहता है, राइट, उनका लोगों का स्टॉप लॉस रहता है। हुआ क्या, जैसे मार्केट गैप ओपनिंग हुआ, नीचे आके सीधा रिवर्स मारा। जैसे रिवर्स मारा, इस लेवल के जो सेलर्स थे, यहाँ के जो सेलर्स थे, यहाँ के जो सेलर्स थे, धीरे धीरे एग्जिट करने लगे। अब जैसे एग्जिट करेंगे वो क्या करेंगे, ऑब्वियसली बाई ट्रेड लेंगे। अब बाई ट्रेड लेने के बाद मार्केट में क्या होता है, थोड़ा बहुत बाइंग आता है। अब बाइंग आया, हमने देखा यहाँ पे आ, कल भी मार्किंग किया था हमने twenty three thousand four hundred ten level, four fifteen level, कि वहां पे एक लाइफ टाइम हाई का लेवल है। अब हुआ क्या, मार्केट एग्जैक्ट यहाँ पे आया बट सस्टेन नहीं कर पाया। सस्टेन का मतलब क्या है, ऊपर जाने के बाद यहीं पे सपोर्ट लेके फिर अपसाइड जाना चाहिए था। दोबारा दिखाता हूँ ये लेवल कि ऊपर गया, सपोर्ट लेके ऊपर जाना चाहिए, वैसा हुआ नहीं। मार्केट ने क्या किया, ऊपर गया, रेजिस्टेंस बनाया, फिर नीचे आया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर ऊपर जाने की कोशिश किया। बट आज के सुबह के आसपास जो इसने हाई बनाया, टाइम एक बार देख लेते हैं कि किस टाइम के आसपास ही है।
यहाँ पे अगर मैं टाइम ध्यान से देखूं, टाइम हो रहा है ऑलमोस्ट साढ़े दस के आसपास, तो साढ़े दस के आसपास मार्केट ने जो हाई बनाया उसको दोबारा ब्रेक ही नहीं कर पाया। जस्ट बिकॉज ब्रेक नहीं हुआ, अगेन यहाँ पे थोड़ा सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिला। One type of double top pattern हमें आज के दिन देखने को मिला। अभी ऑलमोस्ट टाइम हो रहा है थ्री ट्वेंटी थ्री, मार्केट क्लोज हुआ नहीं अभी तक, बट अभी पहले मैं वीडियो बना के रख रहा हूँ। ज़्यादा फॉल करेगा नहीं, थोड़ा बहुत ही थोड़ा यहाँ से फॉल आ सकता है। Up till twenty three thousand two eighty six level तक यहाँ तक मार्केट एक फॉल दिखा सकता है, अभी जिस हिसाब से फॉल कर रहा है। अब अगर कल के लिए यहाँ पे कोई एनालिसिस करे क्या हो सकता है, एक बार ध्यान से देखते हैं। मार्केट को अगर ओवरऑल यहाँ पे ध्यान से देखें हमें क्या दिख रहा है। Previously this was a resistance level, यहाँ पे एक बनाया था लास्ट दो दिन में रेजिस्टेंस। अब देखो अगेन जब मार्केट यहाँ पे आया दोबारा रेजिस्टेंस बनाया। अगर ओवरऑल देखें मार्केट अभी तक एक रेंज बाउंड मार्केट में है, फाइन। uh, कल भी आपके साथ डिस्कस किया था कि जब भी मार्केट रेंज बाउंड मार्केट में रहता है, रेंज बाउंड रहता है, तो नेक्स्ट दिन जब इसका हाई या लो ब्रेक हो तो एक बिगर मोमेंटम आता है। अब हुआ क्या, uh, नहीं हुआ क्या मतलब अभी फर्दर देखें कल का प्लानिंग कि कल ओपनिंग कहाँ होता है। देखो आज का इसने हाई भी ब्रेक किया, अब ऑलमोस्ट नीचे की तरफ क्लोजिंग भी दे रहा है, तो कल हमें ओपनिंग चेक करना है। For example chances are there कि शायद से नीचे ओपन हो, मैं कोई एनालिसिस पहले से नहीं कर रहा कि कहाँ पे ओपन होगा, बस हम गेस कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मार्केट यहाँ का ही ओपन होता है, this is the twenty three thousand four ten level, या अगर आज का रेजिस्टेंस लेवल भी देखें तो यहाँ पे क्या हो सकता है। अगर फर्स्ट फिफ्टीन मिनट कैंडल देखें, यहाँ पे हमें क्या करना है, फर्स्ट फिफ्टीन मिनट कैंडल का हाई और लो मार्क करना है। अगर उसका लो ब्रेक करता है then we might get a bearish scenario, हमें यहाँ पे सेलिंग का सिनेरियो मिल सकता है। आज कल का जो डे लो था वहां तक का मोमेंटम, आज का जो डे लो था वहां तक का मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिल सकता है। फाइन, हमें तब तक बाइंग के लिए जाना जब तक मार्केट प्रॉपरली यहाँ ओपन होने के बाद अगर इस ये जो रेजिस्टेंस है अगर इसके ऊपर सस्टेन किया तभी हम कोई बाइंग सिनेरियो देखेंगे, नहीं तो यहाँ पे कोई बाइंग सिनेरियो नहीं देखना है। जस्ट बिकॉज यहाँ पे मैंने एक्सप्लेन किया, देखो this was a resistance level, अगर इसके ऊपर सस्टेन करता then we might go for a buying. तो आज के दिन हमें बाइंग करना ही नहीं था, आज यहाँ पे अवॉइड कर सकते थे हम ट्रेडिंग, तो कल भी हमें यही फॉलो आउट करना है। नेक्स्ट कि सर अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन हो गया तो क्या करना। देखो रेंज बाउंड के अंदर मार्केट ओपन होता है, आप देख रहे हो मार्केट ऑलरेडी रेंज के अंदर क्या प्ले आउट कर रहा है। एज एन ऑप्शन सेलर आप यहाँ पे कहीं ना कहीं शॉर्ट स्ट्रैडल या शॉर्ट स्ट्रैंगल बना के बैठ सकते हो, ठीक है। आ, फिर ये तो था साइडवेज का। अगर हमें यहाँ कोई option buying के हिसाब से कोई ट्रेड लेना है, हमें वेट एंड वॉच करना है कि मार्केट यहाँ ओपन होने के बाद या तो इसके ऊपर सस्टेन करे। अप साइड में आप मार्किंग कर सकते हो twenty three thousand, twenty three thousand four forty level, ठीक है, ट्वेंटी थ्री फोर फोर्टी लेवल यहाँ पे है। अगर इसके ऊपर सस्टेन किया तब भी बुलिश सिनेरियो। अगर हम डाउन साइड का बात करें, it is twenty three thousand two twenty level, ठीक है। अगर मार्केट इसके नीचे सस्टेन करता है तो हम कोई बीरिश सिनेरियो लेने वाले हैं। जब तक मार्केट इस रेंज के अंदर रहेगा तब तक हमें कोई बाइंग सिनेरियो देखना ही नहीं, मतलब option buying का सिनेरियो कुछ देखना ही नहीं है।
नेक्स्ट सर अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो गया, फॉर एग्जांपल मार्केट कहीं ना कहीं ओपन होता है ट्वेंटी थ्री टू हंड्रेड के आसपास, twenty three one fifty, one sixty के आसपास, देखो यहाँ अगर ओपन होता है, कंटिन्यू मार्केट ने बहुत बार सपोर्ट यहाँ पे लिया है। अब ये सपोर्ट इंस्टेंट कन्वर्ट होगा किसमें, रेजिस्टेंस में। तो हमें बस ये ऑब्जर्व करना है कि इस लेवल के आसपास मार्केट ओपन होके थोड़ा सा ऊपर जाए, यहाँ से थोड़ा सेलिंग सिनेरियो दे, टाइप ऑफ ऐसा कुछ पैटर्न फॉर्म होना चाहिए, इस टाइप का पैटर्न। अगर ऐसा कुछ पैटर्न फॉर्म होता है तब हम इस एरिया के आसपास कोई सेलिंग सिनेरियो देख सकते हैं, फिर थोड़ा बहुत फॉल नीचे डाउन साइड देखने को मिलेगा। एक बार देख लेते हैं कितना फॉल आ सकता है। मैं बिगर टाइम फ्रेम आ रहा हूँ, for example one hour time frame. अगर सेलिंग आता है तो ऑलमोस्ट मार्केट ट्वेंटी थ्री वन हंड्रेड, twenty three one hundred तक का फॉल दे सकता है। अगर ये भी लेवल ब्रेक हुआ इंटरडे के अंदर तो डायरेक्ट ट्वेंटी थ्री थाउजेंड तक का मोमेंटम कर सकता है। ओके, आई होप यहाँ तक क्लियर हुआ। अ, अगर अपसाइड, अगर फॉर एग्जांपल देखा कि मार्केट अप ओपन होने के बाद अपसाइड सस्टेन कर रहा है ना, वहां पे हम टारगेट सेट नहीं कर सकते, बट कीप इन माइंड ऊपर की तरफ एक रेजिस्टेंस है, दैट इज अराउंड twenty three thousand five hundred. अगर हमने देखा कि मार्केट ट्वेंटी थ्री फाइव हंड्रेड के ऊपर सस्टेन किया तो शायद से इंट्राडे में बहुत अच्छा बुलिश मोमेंटम देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो ये एनालिसिस हमारा हो गया निफ्टी में। इसके बाद क्विकली bank nifty देखेंगे, बट उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया है, न्यू टाइप का वीडियो आज हमें देखने को मिल रहा है, तो छोटा सा लाइक जरूर बनता है यहाँ पे, एक बार लाइक जरूर कर देना, कमेंट बताना कैसा लगा आज का सेटअप। कोशिश करूंगा ऐसा कभी कभी वीडियो बनाने का। ओके, चलो अब आते हैं bank nifty में कि bank nifty क्या कर रहा है। अगर हम bank nifty को ऑब्जर्व करते हैं, ऑलमोस्ट मार्केट क्लोज होने वाला है यहाँ पे। अगर bank nifty का ओवरऑल चार्ट देखें डेली टाइम फ्रेम में, यहाँ पे अगर हम देखें, अगेन मैं जूम करता हूँ, कैंडल स्टिक आपको दिखाना चाहूंगा डेली टाइम फ्रेम में। देखो यहाँ पे क्या बन रहा है, एक shooting star, again last candle भी एक shooting star टाइप था, आज दोबारा मार्केट shooting star बना रहा है। मतलब यहाँ पे क्या दिखाना चाहता है, दैट इज fifty thousand three hundred, fifty thousand two hundred level पे सेलर्स अभी तक प्रेजेंट है, ये मार्केट को नीचे लाना चाहते हैं कहीं ना कहीं। ठीक है, अब अगर आप बिगर कोई सेलिंग सिनेरियो देखना है तो आप रेडी रहो, यहाँ पे मार्केट एकदम रेडी बैठा है कि मुझे नीचे की तरफ ले जाना है। तो अगर कल के दिन ये जो लेवल फॉर्म हुआ था, मतलब कल का जो लो था, अगर इसके नीचे मार्केट आता है तो बिगर फॉल देखने को मिल सकता है। ये ऑलरेडी लास्ट दो दिन से हम स्टडी कर रहे हैं। फाइन, अब आते हैं फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम की आज कोई एंट्री हो सकता था, आज कोई ट्रेड पॉसिबिलिटी हो सकता था कि नहीं, उसके बाद देख लेते हैं। चार्ट को थोड़ा जूम करेंगे। और यहाँ पे एक ट्रेड अपॉर्चुनिटी हाँ हो सकता था, बट पता नहीं आप लोग कैप्चर कर सकते थे नहीं कर सकते थे। थोड़ा सा जूम कर रहा हूं मैं, जस्ट देखो कुछ नहीं, Support resistance का बात है। यहाँ पे मार्केट बार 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 सपोर्ट ले रहा है। आज का फर्स्ट फिफ्टीन मिनट कैंडल देखो, एक रेड कलर कैंडल था, नीचे आया, अगला कैंडल टाइप ऑफ उसको कवर करने का कोशिश कर रहा है। तो जैसे इसका हाई ब्रेक हुआ ना, कहीं ना कहीं यहाँ पे एक बुलिश सिनेरियो देख सकते थे टिल ये एक रेजिस्टेंस लेवल के आसपास। ये जो मैंने लेवल मार्किंग किया है यहाँ तक का हो सकता था। ये लेवल मार्किंग ऑलमोस्ट फिफ्टी थाउजेंड लेवल का है, यस ऑलमोस्ट फिफ्टी थाउजेंड लेवल। अगर उसके ऊपर भी जाता है तो देखो प्रीवियस हमने हाई पहले से मार्क करके रखा है, वहीं से मार्केट ने थोड़ा बेरिश सिनेरियो दिया, मतलब एटलीस्ट यहाँ तक मूवमेंट आया।
एक और ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी हो सकता था। नॉर्मली होता क्या है, जब मार्केट एकदम लाइफ टाइम हाई में रहे, एकदम लाइफ टाइम हाई, तो लाइफ टाइम हाई जब मार्केट जाता है तो वहां पे 90, 80, 90 बोल सकते हैं, 80-90 परसेंटेज चांस कि एक सेलिंग दिखाता है। तो अगर मैं फाइव मिनट टाइम फ्रेम में चार्ट ओपन करूं, फाइव मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट अगेन थोड़ी देर पहले हमने निफ्टी में देखा एक डबल टॉप, यहाँ भी एक डबल टॉप पैटर्न देखने को मिल रहा है। तो जैसे इसका लो ब्रेक हुआ हम यहाँ पे बेरिश अपॉर्चुनिटी ले सकते थे। bank nifty ने आज के दिन बहुत अच्छा फॉल देखने को दिया है। ऑलमोस्ट फिफ्टी थाउजेंड लेवल अगर यहाँ मार्क करें, this is fifty thousand level, तो ये फोर्टी नाइन एट हंड्रेड तक आया, तो मतलब यहाँ पे इसने टू हंड्रेड पॉइंट का मोमेंटम ऑलरेडी दिया है। अगर हम यहाँ से चेक करें दैट इज फिफ्टी थाउजेंड वन हंड्रेड, मतलब कहीं ना कहीं थ्री हंड्रेड पॉइंट का मोमेंटम भी हमें यहाँ पे देखने को मिल चुका है। तो अच्छा खासा बेरिश अपॉर्चुनिटी मिला है। अब हम यहाँ पे कल का ट्रेडिंग प्लान अगर करना चाहें, क्या देखना है यहाँ पे, देखो एकदम सिंपल है। Support resistance अगर ध्यान से देखें, Support resistance वाइज इसको हम यहाँ पे थोड़ा एक्सटेंड करते हैं, इसको डिलीट करते हैं। This is a support level. Up side में यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लेवल है। अगेन सेम प्लानिंग, एकदम देखो तीन दिन से कंटिन्यू एक ही प्लान चल रहा है। This is a resistance level that is around fifty thousand two hundred, right. यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड टू हंड्रेड लेवल है, इसको ध्यान से लिखेंगे। डाउन साइड में सपोर्ट का बात करें, uh, यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है दैट इज forty nine thousand six hundred level, ठीक है, forty nine thousand six hundred level यहाँ पे है। uh, चलो समझ गया। अब यहाँ पे कल का अपने uh, हमें ओपनिंग देखना है, कल ओपन कहाँ होता है। देखो क्लोजिंग यहाँ पे ऑलमोस्ट मार्केट दे रहा है, दे चुका है forty nine thousand seven ninety, kind of forty nine eight hundred के आसपास क्लोजिंग दिया है। अगर मार्केट यहाँ से direct four hundred point gap opening होता है या five hundred point gap opening होता है तो सीधा यहाँ ओपनिंग होगा। कॉमन सेंस लगाते हैं, जब मार्केट रेजिस्टेंस के आसपास ओपन होता है क्या सिनेरियो हो सकता है, डेफिनेटली एक बेरिश सिनेरियो देखने को मिल सकता है। तो कुछ नहीं, यहाँ पे बस आपको ऑब्जर्व करना है कोई बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न आ रहा है कि नहीं ओपनिंग के बाद। अगर आता है उसका लो के बाद हम यहाँ पे बेरिश सिनेरियो या बेरिश कोई ट्रेड अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, ठीक है। ये तो चलो हो गया गैप अप। अब मैं गैप अप के बाद इमीडिएट बाइंग तब तक नहीं देखूंगा जब तक प्रॉपरली फिफ्टी थाउजेंड, इसको ध्यान से लिखेंगे, जब तक फिफ्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड लेवल, जब तक फिफ्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड लेवल के ऊपर मार्केट सस्टेन नहीं करता तब तक हम यहाँ पे कोई बेरिश अपॉर्चुनिटी नहीं देखेंगे, ठीक है, सॉरी बुलिश अपॉर्चुनिटी नहीं देखेंगे, स्लिप ऑफ टंग हो गया। ओके चलो यहाँ पे मैं गैप अप का सीन देखा। अब देखते हैं कि सर अगर कहीं ना कहीं मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन होता है, अभी इसने क्लोजिंग कहाँ दिया है फोर्टी नाइन एट हंड्रेड, अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन होता है तो क्या प्लान करना है, एकदम सिंपल है। यहाँ से छोटा सा हम ट्रेंड लाइन खींचेंगे, ऊपर रेजिस्टेंस है, तो अगर मार्केट यहाँ कहीं ओपन होता है हमें वेट एंड वॉच करना है कि ये नीचे की तरफ फोर्टी नाइन एट हंड्रेड के नीचे सस्टेन कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर फोर्टी नाइन के नीचे, फोर्टी नाइन एट हंड्रेड के नीचे सस्टेन किया तो थोड़ा सा बीरिश अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। फोर्टी नाइन सिक्स हंड्रेड और फोर्टी नाइन फोर हंड्रेड का टारगेट एक्सपेक्टेड है। अपसाइड में अगर ये प्रॉपरली फोर्टी फोर्टी बोल रहा हूँ फिफ्टी थाउजेंड टू हंड्रेड के ऊपर सस्टेन किया या फिफ्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड के ऊपर सस्टेन करता है, तब यहाँ पे हम बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। ये था साइडवेज का scene. But as an option seller अगर आपको लगता है कि ये लेवल ब्रेक नहीं होगा, ये लेवल ब्रेक नहीं होगा, तो आप यहाँ पे कहीं ना कहीं कौन सा ट्रेड प्लान कर सकते हो, कौन सा स्ट्रेटेजी यूज कर सकते हो, दैट इज शॉर्ट स्ट्रैडल नहीं तो शॉर्ट स्ट्रैंगल। ठीक है, आई होप यहाँ तक क्लियर हुआ। अब देखते हैं कि सर अगर कहीं ना कहीं मार्केट और थोड़ा गैप डाउन ओपन होता है, सीधा ओपन हो गया 49,600 के आसपास, तो प्रेजेंट लेवल थे 200 पॉइंट नीचे, 200 पॉइंट नीचे, तो देखो यहाँ पे कुछ डिसीजन मेकिंग हो सकता है। मार्केट को देखना है कि प्रॉपरली 49,580 के नीचे या प्रॉपरली 550 के नीचे अगर सस्टेन करता है, 49,550 अगर इसके नीचे सस्टेन करता है तो एक बीरिश अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकता है। नीचे की तरफ एक सपोर्ट है, दैट इज अराउंड 49,000 का एक सपोर्ट है, यहाँ तक का फॉल देखने को मिल सकता है। दैट मींस 400 टू 450 पॉइंट का मोमेंटम हमें डाउन साइड में मिल सकता है। फाइन, आई होप यहाँ तक क्लियर हुआ। तो ये था हमारा गैप अप का, गैप डाउन का सीन। अगर गैप डाउन में हमने देखा कि यहाँ पे बहुत बड़ा एक ग्रीन कलर कैंडल फॉर्मेशन हो रहा है, जस्ट लाइक दिस वन, कि यहाँ पे फॉल आया, फॉल आने के बाद सीधा मार्केट ने यहाँ क्लोजिंग कर दिया, काइंड ऑफ यहाँ पे एक हैमर कैंडल आया। अगर ऐसे हैमर कैंडल फॉर्म होता है बहुत बड़ा, उसका जैसे हाई ब्रेक होगा हम यहाँ पे बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं फॉर अ बिगर टारगेट। ये हो सकता है, ये आज के दिन निफ्टी में देखने को मिला था, बट ऑलमोस्ट थोड़ा सा ऊपर हुआ था। अगर निफ्टी में 15 मिनट टाइम फ्रेम में आते हैं, 15 मिनट टाइम फ्रेम, आप देखो जस्ट ये लेवल, मैं इसी चीज का बात कर रहा हूँ। ये जो कैंडल स्टिक हुआ है, अब ये सेम कैंडल स्टिक मैं चाहता हूं कि कल bank nifty में नीचे की तरफ फॉर्म हो, ठीक है। जैसे इसका हाई ब्रेक होता है देखो बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलता है इसको। अच्छा, इस पर्टिकुलर कैंडल स्टिक को हम क्या नाम देते हैं, इसको किस नाम से बुलाते हैं, do let me know in the comment section, और प्लीज कमेंट करके बताना आज का वीडियो कैसे लगा, प्लस मुझे ये बताना इस पर्टिकुलर कैंडल स्टिक का नाम क्या है, ठीक है। चलो फिर आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। Do like and subscribe the channel, ठीक है। Thank you.